जय श्री राम भाई, मैं SHUBHAM KAMBOJ. और मैंने पिछली वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने F two video, F two visa के बारे में बताया था, और उस वीडियो में मैंने बहुत सारे पॉइंट दिए थे आपको कि किस तरह एफ टू वीज़ा वर्क करता है या इंटरव्यू होता है और उस, उसके मेन मेन पॉइंट क्या है। तो आज की वीडियो मेरी इस टॉपिक, टॉपिक पर है कि सभी क्वेश्चंस के आंसर तो दे दिए। देखो सूर्य अस्त होने वाला है, तो आज की वीडियो का टॉपिक है कि सभी क्वेश्चंस के आंसर तो दे दिए लेकिन interview reject, visa reject, visa not approved, इसके रीज़न क्या है? चाहे वो एफ वन वीज़ा वाले हो या एफ टू वीज़ा वाले हो, एफ टू वीज़ा के वैसे रिजेक्ट होने के चांस बहुत कम होते हैं। तो हमने सभी क्वेश्चंस के आंसर दिए लेकिन visa reject was the reason. क्या रीज़न इसके? वैसे तो इसके रीज़न बहुत हो सकते हैं, लेकिन मेन मेन जो रियलिटी वाले रीज़न है वो मैं आपको साथ डिस्कशन करना चाहूँगा। जो उसके मेन मेन रीज़न हैं जो वही शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली बात तो यह है कि जो मेन बात होती है, एक हम D S one sixty form fill करते हैं, जो ऑफिसर होता है, अब सोचोगे कि आपने सभी क्वेश्चंस के आंसर दिए, तो पहली तो आपकी जो बोलने की स्ट्रेंथ होती है, आपने किस तरह से बोला है, क्योंकि अपने नॉर्थ इंडियन वाले बंदे होते हैं वो इंग्लिश उनकी इतनी अच्छी नहीं होती, तो जब मैं उनके सामने ऑफिसर्स के सामने बोलते हैं तो उनकी इंग्लिश थोड़ी सी मतलब अलग टाइप की होती है, थोड़ी सी खिच हिचकिचाहट होती है। तो ये भी रीज़न है ही, ये तो आप खुद समझ जाओगे जब आप इंटरव्यू दे के निकलोगे तो आप समझ जाओगे किस वजह से हुआ। तो दूसरा है बात है आपकी यूनिवर्सिटी, अगर आप एफ वन वीज़ा, यूनिवर्सिटी बहुत इम्पोर्टेंट है, आपकी यूनिवर्सिटी का रैंक क्या है वो, क्योंकि जब वो आप इंटरव्यू देते हो तो सिर्फ वो आपकी प्रोफाइल ओपन कर लेता है अपने, अपने सिस्टम में, उसको आपसे कोई मतलब नहीं होता कि आप क्या, इतना ख़ास मतलब नहीं होता, आपसे सिर्फ क्वेश्चन पूछता रहता है, सिर्फ वो आपकी प्रोफाइल देखता है और नॉर्मली क्वेश्चन पूछता रहता है क्या करने जा रहे हो, सिंपल से वही क्वेश्चन होता है, किस यूनिवर्सिटी में जा रहे हो। ये एफ वन वीज़ा के जो इंटरव्यू के क्वेश्चन होते हैं वो बोल बता रहा हूँ मैं। एफ टू के भी जो भी होते हैं वो क्वेश्चन वो आपकी तरफ बहुत कम ध्यान दे, देता है। आप जिसके भी जो भी है, अगर कोई आपने देखा है कोई बंदा जो इंटरव्यू दे के आया है बाहर, अगर आप वहाँ एम्बेसी के बाहर गए होंगे तो किसी से पूछ के देखना, वो आपकी फेस की तरफ देखता भी नहीं है, 99% आपको देखता तक भी नहीं है मेरे भाई, आप किस तरह बोल रहे हो। तो आपकी जो एक लेंथ होती है बोलने की, सबसे मेन चीज़ तो वो होती है। रिजेक्ट होने के रीज़न होते हैं, एक तो होता है आपका भाई फंड, आपका फंड कितना है। आपका फंड अच्छा है तो एक्सेप्ट होता है। अगर आपका फंड बहुत कम है, फंड मतलब जो आपने शो कर रखा है अपनी प्रोफाइल में, वो फंड बहुत ज़रूरी होता है। डॉक्यूमेंट इतना देखते नहीं है वो, नो ना के बराबर कोई कोई डॉक्यूमेंट नहीं देखते वो। 99.9% कोई डॉक्यूमेंट, अगर उनको कुछ शक होता है, कुछ ऐसा लगता है, तभी जाकर बहुत रेयर चांस होता है कि डॉक्यूमेंट आपको बोलेंगे देने के लिए। डॉक्यूमेंट नहीं देखते। तो सबसे बड़ी बात होती है आपका फंड, जो आपने फंड शो कर रखे है, सबसे मेन चीज़ तो वो है। दूसरी, आपने जो प्रोफाइल में फिल अप कर रखा है यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी मेन है, यूनिवर्सिटी किस रैंक की है और आपने जो कोर्स लिया हुआ है। क्योंकि इस जो 2022 में जो दिसंबर में जो भी अगस्त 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 दिसंबर में जो भी बंदे बच्चे जाने थे, तो जो ग्रेजुएशन के लिए जा रहे थे उनके 80% रिजेक्ट हो रहे थे, जो सच्चाई बात है, और 20% एक्सेप्ट हो रहे थे। जो मास्टर्स के लिए जा रहे थे उनके 98% एक्सेप्ट थे, 98% जो मास्टर्स के लिए जा रहे थे। ये ये भी एक बड़ा रीज़न है ग्रेजुएशन के लिए जो जाते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा भाई एक्सेप्टेंस रेट बहुत कम है ग्रेजुएशन के लिए जाने वालों की। और फॉल इनटेक सबसे बेस्ट होता है, उसमें एक्सेप्टेंस रेट ज़्यादा होती है। तो रीज़न ये होते हैं, एक तो आपका फंड, जो आपने फंड शो कर रखा है वो कितना कर रखा है, दूसरा आपने जो प्रोफाइल फिल अप कर रखी है वो ओरिजिनल लगनी चाहिए। तो ओरिजिनल कैसे नहीं लगती कि अगर आप एजेंट बढ़ता है, एजेंट ज़्यादातर बढ़ता है, एजेंट को सारी चीज़ें पता होती है अगर अच्छा एजेंट है तो। अगर आप खुद फिल अप करते हो, आपको इतना एक्सपीरियंस नहीं होता तो आप कुछ कुछ गलतियाँ कर देते हो उसमें। उसमें कई ऑप्शंस होते हैं, उसमें फेसबुक आईडी का भी एक तरह से ऑप्शन होता है, आप उसमें वो भी फिल कीजिए, उससे प्रोफाइल ओरिजिनल सी लगती है। उसमें इंस्टाग्राम आईडी का भी कभी कभी ऑप्शन होता है, I think so, ये पता नहीं है, लेकिन मैंने बहुत चीज़ें भरी थी, अपनी मेल आईडी सब कुछ उसमें प्रो, प्रोवाइड कराइए, अच्छे से टाइम दे के अपने डी एस वन सिक्सटी को फिलअप कीजिए। डी एस वन सिक्सटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मेरे भाई, क्योंकि जब आप वहाँ इंटरव्यू देते हो तो वो आपके फेस की आपकी स्ट्रेंथ नहीं देखेगा, आपकी लुक नहीं देखेगा। क्योंकि मैंने ज़्यादातर देखा एक चप्पल में आ रही थी उसके भी एक्सेप्ट थे, और हमारे वर्ग मतलब अपने नॉर्थ नॉर्थ वाले ज़्यादा जो वाइट कमीज़ पैंट डाल के जा रहे थे उनके अगर एक्सेप्ट नहीं हुए। तो ये भाई वही बात है कि जो था ना, यही रीज़न है मेन। तो इसलिए वो आपके फेस की तरफ नहीं देखेगा, वो सिर्फ आपकी प्रोफाइल ओपन कर लेगा अपने सिस्टम में। डी एस वन सिक्सटी जो बहुत मेन चीज़ होती है, तो डी एस वन सिक्सटी में आपने क्या फिलअप कर रखा है और यूनिवर्सिटी किस यूनिवर्सिटी कौन सी यूनिवर्सिटी में जा रहे हो, कोर्स क्या है आपका, ये मेन चीज़ें हैं। तो सबसे बड़ी तो अपनी यूनिवर्सिटी का रैंक आपने चेक करना है कि आपकी यूनिवर्सिटी का रैंक क्या है।
कभी कभी ब्लैक लिस्टेड यूनिवर्सिटियाँ होती है कभी कभी जो एजेंट होते हैं किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी का आई ट्वेंटी दिलवा देते हैं आपको। तो उसका जब इंटरव्यू होता है, दिखती है प्राइवेट यूनिवर्सिटी है अब सबसे बड़ी भी चीज़ तो है स्टेट यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना इधर। स्टेट यूनिवर्सिटियाँ बहुत हैं इधर, वो सिलेक्ट करना। तो उसी के आधार पे उधर जब वो प्रोफ़ाइल ओपन करेगा, देखेगा कि स्टेट यूनिवर्सिटी, स्टेट मतलब स्टेट यूनिवर्सिटी मतलब होता है गो, इधर की गवर्नमेंट यूनिवर्सिटियाँ, जैसे कि इंडिया में गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है तो इधर की गवर्नमेंट के अंडर आने वाली। तो जब वो देखेगा कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए जा रहे हैं तो उसके प्लस पॉइंट है। कभी कभी हम अपने प्राइवेट यूनिवर्सिटी एजेंट चूज़ कर देता है, उसके अकॉर्डिंग हम इंटरव्यू देने चले जाते हैं तो ऐसा मत कीजिएगा भाई। सबसे पहले तो स्टेट यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कीजिएगा, कोई भी जिस भी एरिया में आप जाना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग। तो मेन चीज़ ये है, अपनी यूनिवर्सिटी का रैंक कह रहा हूँ मैं, स्टेट यूनिवर्सिटी करोगे तो सबसे बढ़िया है। और दूसरा तो देखो, अगर एफ़ टू के है, एफ़ वन की आपकी नॉलेज होनी चाहिए, वो तो मैंने आपको एफ़ टू से आ रहे हो अगर वो बता ही दिया है। दूसरा है आपके फंड, आपकी यूनिवर्सिटी, आप किस कोर्स के लिए जा रहे हो, क्योंकि लास्ट टाइम ग्रेजुएशन के लिए जाने वाले बंदों को ज़्यादातर रिजेक्ट ही था। मास्टर्स के लिए जा रहे हो उसके लिए 98% एक्सेप्ट था। तो भाई ये नहीं है कि आपने इस क्वेश्चन के आंसर दिए कि कभी-कभी ऊपर जी कितने मतलब उनको सब पता होता है मेरे भाई, वो चीज़ें ये चेक करते हैं। क्योंकि ग्रेजुएशन इधर चार साल की है, अगर आप ग्रेजुएशन के लिए आ रहे हो तो आपको लगभग रिजेक्ट कर रहे थे वो। अगर मास्टर्स के लिए, पीएचडी के लिए, कुछ ऐसी कोर्स के लिए 98% एक्सेप्ट था। ये चीज़ें डिपेंड करती हैं, चलो अलग चीज़ें होगी। आपने अगर सभी क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं फिर भी आपका एक्सेप्ट नहीं हुआ तो उसके कारण एक तो आपको भाई मेन चीज़ होती है आपकी फंड। अगर आपके फंड स्ट्रॉन्ग है और आपके पेरेंट्स क्या करते हैं जो आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं, वो मेन चीज़ होती है। अगर आपके पेरेंट्स अच्छी जॉब पर हैं, आपने अच्छी जॉब पे शो किए हुए हैं, तो भाई आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, वो आपके 98% एक्सेप्ट कर लेते हैं। बाकी जब किस्मत भी बहुत बड़ी चीज़ होती है, क्या पता आपका जो नाम है वो उस ऑफिसर का दुश्मन हो उस नाम से कोई, या वो ऑफिसर घर लड़ाई करके आया हो, तो ये भी बहुत चीज़ें <laughs> डिपेंड करती है। ऑफिसर का मूड भी डिपेंड करता है, क्योंकि कभी-कभी आप सुनते होगे कि नंबर तेरह वाली लाइन के ज़्यादातर रिजेक्ट हो रहे थे, नंबर वन पे जो लेडीज़ बैठी थी वो सभी को एक्सेप्ट कर रही थी, सभी का अप्रूव कर रही थी। आपने ऐसे ऐसे बहुत सुना होगा, क्योंकि आप जब भी एम्बेसी के बाहर जाओगे जिसने इंटरव्यू दिया वो बता ही देगा, क्योंकि उसका उसको पता लगेगा कि वो बता ही देगा कि उस उस लाइन वाले के सब एक्सेप्ट हो रहे थे, उस लाइन वाले के सब रिजेक्ट कर रही थी। तो ये रीज़न होता है कभी-कभी उसके मूड पे डिपेंड करता है जो सामने बंदा बैठा है। तो मेरे भाई मेरा ये वीडियो बनाने का मेन पर्पस यही है कि ऐसा मतलब ये नहीं सोचना कि कोई ऐसा कुछ चक्कर है। तो मेन चीज़ यही है, आप अपनी तैयारी कीजिए, जो ऑफिसर है उसके मूड पे भी डिपेंड करता है और ऑफिसर के मूड पे डिपेंड करता ही करता है। तो मेन जो पॉइंट है ये वो ये यही है कि एक आपकी यूनिवर्सिटी कौन सी है, आप किस क्या करने के लिए जा रहे हो और आपके फंड क्या है। ये मेन चीज़ें हैं जो अगर आपने सभी क्वेश्चन के आंसर दिए हैं तो ये तीन चीज़ें हैं जो आपके रिजेक्ट होने का कारण हो सकती हैं। और बाकी एक होता है मूड ऑफिसर का, क्योंकि ये बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इन इंटरव्यूज़ में, मूड। तो लक भी बड़ी चीज़ है। तो जय श्री राम सभी को। I hope so जो भी भाई इंटरव्यू देने के लिए जा रहा है तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ध्यान से, अगर आपके फंड बहुत कम है तो आपको एक्सेप्ट नहीं होगा मेरे भाई। अगर एक बार किसी का रिजेक्ट हो गया तो दोबारा उसको तारीख मिलनी बहुत मुश्किल होती है, इसलिए कोशिश करना कि पहले बारे में एक्सेप्ट हो जाए। इसलिए केयरफुली आपकी लुक लुक चलो लुक अच्छी रखनी चाहिए इंटरव्यू जाने के लिए, लेकिन तीन चार चीज़ें ही हैं जो एक्सेप्ट न होने के कारण आते हैं। एक तो फंड, एक आपके पेरेंट्स जो स्पॉन्सर कर रहे हैं उन वो क्या करते हैं, वो आपको अगर आपको इमरजेंसी कोई खर्चा मतलब ज़रूरत पड़ जाए क्या वो आपको दे सकेंगे, एक तो ये। और एक आपकी किस यूनिवर्सिटी में जा रहे हो, मैंने आपको बता दिया कि स्टेट यूनिवर्सिटी चूज़ करोगे तो बहुत अच्छी बात है। दूसरा किस कोर्स के लिए जा रहे हो, क्योंकि ग्रेजुएशन के लगभग कब बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेंस रेट नहीं थी, मास्टर्स के लिए जा रहे हो तो एक्सेप्टेंस रेट अच्छी थी। तो, तो अगला लक, लक बहुत बड़ी चीज़ है भाई, अपना भगवान से प्रार्थना प्रार्थना करके जाया जाइयो, तो यही बोल सकता हूँ। तो जय श्री राम भाई, अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन है कुछ भी तो कमेंट में ज़रूर बोलिएगा, तो मैं नेक्स्ट वीडियो जो लेके आने वाला हूँ एफ वन वीज़ा से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं उसके ऊपर सारी जितने भी क्वेश्चन हैं उससे रिलेटेड वीडियो लेके आने वाला हूँ। तो चैनल के साथ ज़रूर बने रहिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो जय श्री राम।